तो फाइनली आपके भाई को बॉक्स मिल चुका है और पैकेट के अंदर बॉक्स और बॉक्स के अंदर फिर से पैकेट और उसके बाद सोलमोन भाई। एंड सोलमोन भाई को देखते ही मुझे ऐसा लगा कि ये बॉक्स थोड़ा सा लग रहा है देखा हुआ।
Fully elastic, fully fantastic.
हाँ ऐसे अंडरगारमेंट्स वाला बॉक्स। तो यहाँ पर Realme top five smartphone brand के अंदर आता है। उसके बाद ऐसी हरकतें, जैसे मतलब सैमसंग को देख लेते हैं, सैमसंग ने बीटीएस एडिशन निकाला है और उसके बाद उन्होंने किसी भी मेंबर की फोटो नहीं लगाई। तो यहाँ पर realme को कुछ चीज़ सीखनी चाहिए और इसका बॉक्स तो बिल्कुल ही लग रहा है उसकी तरह, या नहीं लग रहा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। खैर आपने मुझसे कहा इस फोन की वीडियो चाहिए और अनबायस्ड वीडियो चाहिए तो आपको फ़ोन बाय करना पड़ेगा भाई, तो आपके भाई ने कर लिया आपकी डिमांड पर। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, जो थंबनेल पर लिखा है Real Problems, तो प्रॉब्लम है इस फोन के अंदर, वो आपको मैं बताऊंगा और अच्छाई भी है, तो वो सारी चीज़ों की बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। और वीडियो अच्छी लगे तो लीव अ लाइक यार, आपके लिए तो देना क्योंकि आपकी वजह से फ़ोन बाय करा है। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको ये फ़ोन कैसा लगा और वीडियो कैसी लगी। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को कर देना प्रेस। तो आप जैसे इस फोन को बॉक्स से निकालेंगे तो ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा लाइट वेटेड है और इसका जो फॉर्म फैक्टर है वो बिल्कुल Realme X2 की तरह है, लेकिन Realme X2 की तरह इसकी इन हैंड फील नहीं है। अब यहाँ पर रीज़न क्या है, स्लिम तो है Realme X2 जैसा ही, बट यहाँ पर जो इसकी इन हैंड फील है वो स्लाइटली चीप फील होती है जस्ट बिकॉज ऑफ प्लास्टिक. अब चीप फील होती है इसका मतलब ये नहीं है कि प्लास्टिक चीप क्वालिटी की है। लाइक मैंने Realme के इतने सारे स्मार्टफोन यूज़ करे हैं जिनमें प्लास्टिक थी, वैसे यहाँ पर प्लास्टिक नहीं, यहाँ पर काफ़ी अच्छी प्लास्टिक लगाई गई है और यहाँ पर बैक पैटर्न भी काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिलता है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, इस प्लास्टिक पर ना स्मजेस काफ़ी देखने के लिए मिलते हैं। लाइक स्मजेस तो आपको ग्लास पर भी देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन ग्लास के स्मजेस ना ईजिली वाइप हो जाते हैं, यहाँ पर ये वाइप ईजिली नहीं होते, तो आपको ये थोड़ा रगड़ना पड़ेगा इसकी बैक को जब जाकर इसमें स्मजेस हटेंगे बैक में से। और दूसरी चीज़ ये है कि ऊपर से तो ये टफ है, मतलब जो इंटरनल कंपोनेंट्स और प्लास्टिक है उसमें गैप नहीं है, लेकिन जैसे आप नीचे आ जाते हैं तो यहाँ से प्रेस हो जाती है। तो यहाँ पर इसकी प्लास्टिक में एक नया फीचर दिया गया है बैक में कि अंदर की तरफ प्रेस होती है, तो ये एक नेगेटिव पॉइंट हो सकता है काफ़ी सारे लोगों के लिए। अब यहाँ पर जो आपको देखने के लिए मिलता है camera बम्प, वो काफ़ी ज़्यादा मस्त कर दिया गया है। लाइक लास्ट टाइम जो 64 मेगापिक्सल के camera सेंसर वाले मैंने फ़ोन यूज़ करे हैं Realme के, उनमें camera बम्प काफ़ी अच्छा खासा मिलता है। यहाँ पर जो camera बम्प है वो काफ़ी कम देखने के लिए मिलता है और इसकी बैक कहीं ना कहीं रिलेट करती है आईकू से या नहीं करती, कमेंट सेक्शन में ये चीज़ तो मुझे ज़रूर बताना क्योंकि मुझे काफ़ी हद तक लगती है इसकी बैक। अब यहाँ पर जिसका camera बम्प कम करा है उसकी वजह से जब आप इसे बैक से रखेंगे फ़ोन को तो आपका जो फ़ोन है वो हल्का फुल्का झूलेगा, ऐसे नहीं है कुछ ज़्यादा झूलने वाला है। तो यहाँ पर ये काफ़ी कमाल की चीज़ लगी, बट इन हैंड फील और बेटर हो सकती थी अगर यहाँ पर ग्लास होता तो। मुझे एक थोड़ी सी कमी लगी, तो यहाँ पर डाउनग्रेड तो करा गया है बिल्ड के मामले में। और ये नहीं है कि सिर्फ बैक के मामले में करा गया है, यहाँ पर फ्रंट में भी करा गया। फ्रंट में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री देखने के लिए मिलता है। लास्ट टाइम इन्होंने फाइव दिया था Realme 6 Pro के अंदर और X2 के अंदर भी फाइव था, तो यहाँ पर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री कर दिया। हालांकि यहाँ पर आपको कोई स्क्रैच नहीं मिलेगी क्योंकि स्क्रीन गार्ड इन्होंने लगा कर दिया है। बहुत तेज हो रहे हो Realme वालों। <laughs> तो यहाँ पर आपको जो फोन की डिस्प्ले उसकी क्वालिटी बिल्कुल Realme X2 की तरह लगने वाली है। अब मैं एक बात बता दूं कि यहाँ पर जो पंच होल है काफ़ी ज़्यादा छोटा है और इतने पीक ब्राइटनेस की डिस्प्ले आपको अभी तक इस प्राइस रेंज में नहीं देखने के लिए मिली। लाइक इसकी जो डिस्प्ले है 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस शो करती है और ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये ऐसे नंबर्स में कर रहे हैं। मैं आउटडोर में ले गया और मैंने देखा हार्श लाइट में जो टेक्स्ट है वो काफ़ी मस्त तरीके से विजिबल थे और इस प्राइस कैटेगरी वाले फ़ोन मैंने जितने भी यूज़ करे हैं उनकी पीक ब्राइटनेस इतनी अच्छी नहीं थी। तो यहाँ पर मुझे ये काफ़ी कमाल की चीज़ लगी। बाकी ये डिस्प्ले एच डी आर टेन है, वाइड वाइन एल वन सर्टिफाइड है और इसके जो व्यूइंग एंगल्स है वो काफ़ी अमेजिंग है। कॉन्टेंट वॉच करते हुए मज़ा ही आ जाएगा। और आपको इसके अंदर तीन ऑप्शंस देखने के लिए मिलते हैं, तो आप उसमें भी सेट कर सकते हैं अपनी नीड के हिसाब से। तो यहाँ पर मेरे को इसकी डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगी और जब आप कोई कंटेंट वॉच करते हैं ना तो ये पंच होल जो है ना छोटू सा, ये भी एक तरीके से गायब ही हो जाता है। तो यहाँ पर मेरे को इसकी डिस्प्ले से कोई भी शिकायत नहीं है। सिर्फ शिकायत है तो अभी तक जो मैंने आपको बताया उन सब में यहाँ पर बिल्ड में शिकायत है, क्योंकि यहाँ पर बिल्ड जो है वो काफ़ी ज़्यादा डाउनग्रेड कर दी गई है। अब इसके पीछे पता है रीज़न क्या है? यहाँ पर रीज़न ये है कि यहाँ पर इनको पैसे बचाने थे, बिकॉज इनको 65 वोट की फास्ट charging इस प्राइस रेंज में इंट्रोड्यूस करनी थी और आपको बॉक्स के अंदर भी 65 वोट का फास्ट चार्जर देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर ये रीज़न है। और अगर मेरे हिसाब से ये यहाँ पर ग्लास देते तो थोड़ा सा वेट भी बढ़ जाता, तो यहाँ पर ये भी एक प्रॉब्लम हो सकती थी। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अभी ना वेट वाली चीज़ को इग्नोर करो, क्योंकि काफ़ी सारे स्मार्टफोन ऐसे आ रहे हैं सिर्फ कि ये स्लिमेस्ट फ़ोन है, इसका जो वेट है वो काफ़ी कम है, सिर्फ उस चीज़ों पर वो बिकना चाहते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से अभी थोड़ा सा वेट इग्नोर करो, 200 ग्राम तक के स्मार्टफोन को एक्सेप्ट करना सीखो। तो यहाँ पर प्लास्टिक यूज़ करिए, इसकी वजह से जो वेट है वो काफ़ी कम है, लेकिन आपको डिसएडवांटेज मिलती है इन हैंड फील के मामले में, इतना प्रीमियम फील नहीं होता। अब इस फोन के अंदर ना सुपर एमोलेड पैनल तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने के लिए मिलता है, लेकिन इसकी पोजीशन लास्ट टाइम से इन्होंने नीचे कर दिया स्लाइटली। तो मेरे को ये चीज़ थोड़ी सी अजीब लगी, लाइक इसका यूज टू होने के लिए आपको फ़ोन को कम से कम 10-15 दिन तो यूज़ करना ही होगा। तो यहाँ पर थोड़ी सी पोजीशन ऊपर होती तो और मज़ा आ जाता। बाकी यहाँ पर इसकी स्पीड काफ़ी ठीक देखने के लिए मिलती है, जैसे कि ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ देखने के लिए मिलती भी है। तो स्पीड के मामले में इसका फिंगरप्रिंट सेंसर काफ़ी सही है। अब यहाँ पर आपको सिक्सटी हर्ट्ज पैनल देखने के लिए मिलता है। अगर आपने नाइन्टी या वन ट्वेंटी हर्ट्ज पैनल यूज़ करा हुआ है और उसके बाद आप इस पर स्विच करते हैं तो आपको थोड़ा सा स्मूथनेस में कमी लगेगी, वरना यहाँ पर आपको कोई भी फ्रेम ड्रॉप और लैग देखने के लिए नहीं मिलने वाला। तो इसका जो सिक्सटी हर्ट्ज है वो भी ठीक देखने के लिए मिल जाता है। अभी यहाँ पर बात करें इसके अंदर स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी प्रोसेसर देखने के लिए मिलता है, काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर और आपको थ्रोटलिंग भी देखने के लिए नहीं मिलती, आप हैवी टास्क कर सकते हैं ईजिली। और यही प्रोसेसर हमें लास्ट टाइम भी देखने के लिए मिला था, तो मैंने इस फोन को भी अभी एक दिन यूज़ करा है तो मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ ठीक था। गेमिंग वगैरह भी आपको मस्त करने के लिए मिल जाती है इसके अंदर। हाँ, पबजी तो हमारा बचा नहीं, लेकिन सी ओ डी तो है, तो सी ओ डी खेला हमने इसके अंदर। तो यहाँ पर मेरा एक्सपीरियंस इस फोन के साथ अभी तक सही रहा है, हैवी टास्क वगैरह आप मस्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर बाकी इसके बारे में हम जो परफॉर्मेंस है उसकी रिव्यू के अंदर बात करेंगे। अभी चलते हैं यहाँ पर आपको बता दूं इसके अंदर हैप्टिक फीडबैक देखने के लिए मिलता है और ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में जैसे हैप्टिक्स मिलते हैं वही दिए गए हैं इसके अंदर, मतलब वाइब्रेशन मोटर इसकी स्ट्रॉन्ग है। अब यहाँ पर फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का camera सेंसर दिया गया है और मैंने जैसे बोला था कि 32 मेगापिक्सल प्लस realme तो एक्सपीरियंस अच्छा नहीं होता। तो यहाँ पर मैंने जितनी भी बार यूज़ करा है 32 मेगापिक्सल का camera realme के फ़ोन के अंदर, हर बार ओवर एक्सपोज देखने के लिए मिला है और इस बार भी यही देखने के लिए मिला है। आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं ब्लोन आउट हो चुकी है पूरी इमेज। और एक चीज़ बता दूँ कि यहाँ पर बिल्कुल भी धूप नहीं थी। यहाँ पर आपको मैं इमेज दिखा देता हूँ, देखिए तो यहाँ पर बिल्कुल भी धूप नहीं थी, बारिश का मौसम था, उसके बाद भी यहाँ पर इसने पता नहीं कहाँ से धूप ले आया और इसने ब्लोन आउट कर दिया। तो यहाँ पर इसके फ्रंट कैमरे में यार दिक्कत है, मतलब ओवर एक्सपोज की काफ़ी ज़्यादा, तो आप जी कैम वगैरह यूज़ कर लीजिए, बेटर होगा। बट मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, realme से अगर 32 मेगापिक्सल का camera सेंसर को आप अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज नहीं कर सकते तो मत दिया करो, 16 मेगापिक्सल का ही दे दो, वो ठीक है, क्योंकि 16 मेगापिक्सल और realme का एक्सपीरियंस काफ़ी अमेजिंग रहा है, लेकिन 32 काफ़ी ज़्यादा अजीब रहा है, पता नहीं क्या करते हैं ये। तो यहाँ पर इंडोर की दिखा देता हूँ फोटो, बैकग्राउंड में बुके इफेक्ट काफ़ी अच्छा है, एज डिटेक्शन काफ़ी अच्छा है। मतलब इस प्राइस रेंज में मैंने जितने भी स्मार्टफोन यूज़ करें किसी ने भी इतना अच्छा बुके मोड अभी तक इंडोर के अंदर नहीं दिया, लेकिन इसने दिया है। लेकिन यहाँ पर ओवरहेड पर देख सकते हैं ओवर एक्सपोज काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, तो यहाँ पर ओवर एक्सपोज की प्रॉब्लम आपको फ्रंट में काफ़ी देखने के लिए मिलने वाली है। अभी यहाँ पर आप फ्रंट में ten eighty P thirty F P S में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और बैक कैमरे में जैसे आपको इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिलती है, 64 मेगापिक्सल का जो camera सेंसर है वो देखने के लिए मिलता है सोनी का 682। और आप यहाँ पर फोटो देख ही सकते हैं। बाकी इसकी इन डेप्थ में हम बात करेंगे अच्छी तरीके से, अपकमिंग वीडियो के अंदर काफ़ी जल्दी आने वाली है, तो उसका वेट करना है इसके बैक camera सेंसर के बारे में जानने के लिए। अभी यहाँ पर जो बैक है उससे आप फोर के थर्टी एफ पी एस में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और ten eighty P sixty F P S में। तो यहाँ पर अभी बैक कैमरास की ज़्यादा बात नहीं करते, लेकिन अभी हम आपको बता देते हैं इसके थोड़े से ऐसे स्पीकर्स के बारे में, क्योंकि आपको स्टीरियो स्पीकर्स देखने के लिए मिलते हैं इस फोन के अंदर। तो स्टीरियो स्पीकर से ऐसे नहीं है कि जो साउंड है वो ज़्यादा तेज़ हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर आपको एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिलता है स्टीरियो स्पीकर्स के साथ, क्योंकि ऊपर भी स्पीकर्स होते हैं और नीचे भी होते हैं। तो जब आप कोई मूवी वगैरह देखते हैं तो आपको साउंड क्वालिटी काफ़ी अमेजिंग सुनाई देती है। तो यहाँ पर ऐसी है इसकी साउंड, और मेरे हिसाब से हर कंपनी को स्टीरियो स्पीकर्स में स्विच कर देना चाहिए मिड रेंज के अंदर, और realme ने पहल करी है तो मेरे हिसाब से अब रेडमी भी लाने वाला है। तो यहाँ पर स्टीरियो स्पीकर्स काफ़ी अमेजिंग है इसके, मतलब साउंड क्वालिटी अच्छी है इसकी। लेकिन एक दिक्कत है, प्लास्टिक बैक की वजह से जो बैक है वो पूरी वाइब्रेट करने स्टार्ट कर देती है अगर आप फुल वॉल्यूम में सुन रहे हो। तो यहाँ पर स्टीरियो स्पीकर्स तो हैं, लेकिन बैक की वजह से पूरा काम खराब हो चुका है इसका। अब यहाँ पर बात करें इसकी बैटरी की, तो 4500 एम एच की बैटरी देखने के लिए मिलती है और यहाँ पर काफ़ी फास्ट चार्ज होता है, मतलब इतना फास्ट चार्ज वाला फ़ोन तो मैंने पहली बार यूज़ करा है। और इसकी charging की वजह से ना ये फ़ोन हीट हो सकता था, लेकिन यहाँ पर realme ने इसके अंदर इंटेलिजेंस 5 कोर चिप लगाई हुई है जिसको सिग्नल पहुंचाते हैं 10 सेंसर्स। इस फोन के अंदर सेंसर भी लगाए हुए हैं बैक के अंदर। 8 सेंसर्स आपको एसओसी के आसपास देखने के लिए मिलते हैं इस फोन में, क्योंकि कोई भी फोन एसओसी के पास से ज़्यादा हीट होता है। और नीचे की तरफ दो सेंसर्स दिए गए हैं जो कि प्रोवाइड कराएंगे इंफॉर्मेशन इंटेलिजेंस 5 कोर चिप को कि यहाँ से फोन हीट होना स्टार्ट हो गया है। और उसके बाद वो इंटेलिजेंस कोर चिप क्या करेगी कि सीपीयू यूजेज वगैरह को, जो बैकग्राउंड में एप्लीकेशन वगैरह उनकी यूजेज थोड़ी सी कम कर देगी, ताकि इफेक्ट जो है वो सीपीयू पर थोड़ा कम पड़े और आपका फोन जल्दी से कूल डाउन हो जाए। तो यहाँ पर ये काम करेगी वो इंटेलिजेंस कोर चिप। और ये चीज़ ना डिपेंड करती है, लाइक आप कहीं घूमने गए और वहाँ पर थोड़ी गर्मी वगैरह है तो हो सकता है कि आपको charging में भी थोड़ी कमी देखने के लिए मिलेगी, इतनी तेज़ चार्ज ना हो। और ऐसा इस फोन के साथ नहीं है, आप अगर फ्लैगशिप वगैरह यूज़ करते हो उसके साथ भी यही चीज़ देखने के लिए मिलती है। और सिर्फ ये charging पर ही काम नहीं करेगी, लाइक अगर आप इसे डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं और फोन थोड़ा बहुत भी हीट होना स्टार्ट हो गया है तो फिर से सेंसर्स प्रोवाइड कराएंगे इन्फॉर्मेशन इंटेलिजेंट कोर चिप को, और आपके फ़ोन की ब्राइटनेस वगैरह ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाएगी, सीपीयू यूजेज कम होगी, जिसकी वजह से जो आपका सीपीयू का टेम्परेचर है वो फिर से नॉर्मल हो जाएगा। तो ये काफ़ी कमाल की चीज़ है, मतलब इन्होंने इंटेलिजेंस 5 कोर चिप लगा कर दिया बैक में, तो realme वाले यहाँ से ही खेल गए।
बाकी इस फ़ोन के बारे में ऑल ओवर बताऊं, इसके जो स्पीकर्स है वो अमेजिंग है, लेकिन बैक की वजह से पूरे फ़ोन में वाइब्रेशन आती है और कैमराज में मुझे इतना कोई तगड़ा चेंज लगा नहीं। बाकी यहाँ पर इन डिस्प्ले जो है वो ठीक देखने के लिए मिल जाता है। डिस्प्ले में सबसे मेन चेंज है जो कि मुझे चाहिए भी था। बाकी यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों को 90 हर्ट्ज चाहिए होगा। तो ऑल ओवर ये फ़ोन अभी तक मुझे ओके ओके लगा। बाकी अगर आप इस फ़ोन को बाय करने की सोच रहे हैं तो नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखना, क्योंकि इस पर ही एक वीडियो आने वाली है, कंपैरिजन होगा इसका किसी के साथ। और अगर आप किसी और फ़ोन के साथ चाहते हैं कि मैं इसका कंपैरिजन करूँ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। सो दैट्स इट गाइस, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो leave a like, comment section में जरूर बताना बेस्ट या worst part of this video. और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को कर देना प्रेस, क्योंकि यहाँ पर मिलते हैं अनबायस्ड ओपिनियंस। तो जब तक के लिए जॉन मैं गाइस वो do watch your heart, stay tuned with HFV Unbox guys, bye.